Hi everyone, welcome to my channel. आज मैं आप लोगों को 40 इंच चेस्ट सिंगल कटोरी ब्लाउज़ का कटिंग बताऊंगी। चेस्ट है 40 इंच, कमर है 35 इंच और ब्लाउज़ की लंबाई है 13 इंच, बाँह की लंबाई है 4.5 इंच और उसकी गोलाई है 7 इंच और कटोरी है 6 इंच। गला है, फ्रंट गला है 6.5 इंच और बैक गला है 10 इंच। चलिए कटिंग शुरू करते हैं। बैक गले की इस तरीके से डबल फोल्ड करके हम पेपर को ले लेते हैं और बैक गले की लंबाई है 14 इंच। इस तरीके से 13 इंच है तो हम 1 इंच प्लस कर लेते हैं, तो इस तरीके से ये बैक गले के लिए है। और फ्रंट गले के लिए हम इसमें 1 इंच और प्लस कर लेते हैं तो ये हो जाएगा 15 इंच। तो इस तरीके से एक 14 इंच और एक 15 इंच पर हम लाइन ड्रॉ कर लेते हैं इस तरीके से। और चेस्ट का फोर्थ पार्ट होगा 10 इंच और 1.5 इंच मार्जिन के लिए हम ले लेते हैं। ले लेते हैं इस तरीके से 11.5 इंच पर हम इसका मेज़रमेंट ले लेते हैं और इसके चारों ओर इस तरीके से कट कर लेते हैं। और जो बैक गले के लिए हम 14 इंच का जो लाइन ड्रॉ किए थे वहाँ पर से इस तरीके से 1 इंच ऊपर करके इस तरीके से कट कर लेते हैं। देखिए टू फोल्ड है, एक बड़ा है और एक छोटा है। ये जो 15 इंच का जो था वो फ्रंट के लिए था। इसमें हम शोल्डर लेंगे 5.5 इंच पर, इस तरीके से 5.5 इंच पर हम शोल्डर लेंगे। आर्म होल भी हम 5.5 इंच पर लेंगे। इस तरीके से सीधी लाइन ड्रॉ कर लेते हैं। गले का मार्किंग हम 2.2 इंच पर करेंगे और गले की जो लंबाई है उसे 7 इंच पर करेंगे और इस तरीके से 2.5 इंच इस तरीके से मार्किंग कर लेते हैं और एक स्क्वायर शेप बना लेते हैं।
इस तरीके से चेस्ट हम टेन इंच पर ले लेते हैं। एक इंच का इस तरीके से मार्किंग करके गले का शेप दे देते हैं और आर्म होल के फ्रंट आर्म होल के लिए एक इंच का इस तरीके से शेप दे देते हैं। और बैक आर्म होल के लिए डेढ़ इंच पर इस तरीके से मार्किंग कर लेते हैं। आपको एक बात ध्यान देनी है कि जब आर्म होल का मार्किंग करते हैं तो हाफ इंच नीचे की ओर इस तरीके से गोलाई का शेप दे दीजिए, इस तरीके से। ऐसा करने से ब्लाउज़ में जो फुलान वगैरह आती है वो इस तरीके से मार्किंग करने पे नहीं आएगी और एक परफेक्ट शेप में ब्लाउज़ का जॉइंट होता है। इस तरीके से अच्छे से मार्किंग कर लेते हैं। और शोल्डर से कटोरी तक का मेज़रमेंट बारह इंच पर हम ले लेते हैं। इस तरीके से बारह इंच पर मार्किंग कर लेते हैं और एक सीधी लाइन ड्रॉ कर लेते हैं। और जो शोल्डर के पास अंदर की ओर हम हाफ इंच का मार्किंग कर लेते हैं। हम ऐसा इसलिए करते हैं क्योंकि कंधे गिरने की बहुत शिकायत रहती है, इसलिए अंदर की ओर मार्किंग कर लेते हैं, इससे कंधे गिरने की शिकायत नहीं रहती है। और चोली का मार्किंग हम छः इंच पर करते हैं इस तरीके से। छः इंच का कटोरी हम कट करते हैं और ऊपर की ओर जो स्क्वायर शेप है वहाँ पर एक इंच ऊपर की ओर इस तरीके से मार्किंग कर लेते हैं और एक अच्छी सी गोलाई का शेप दे देते हैं। और जो नीचे की पट्टी होती है उसके ऊपर हाफ इंच का इस तरीके से ऊपर की ओर मार्किंग कर लेते हैं। यहाँ पर हम डेढ़ इंच का मार्जिन ले रहे हैं। कमर होगा हमारा पौने नौ इंच पर, क्योंकि पैंतीस इंच का फोर्थ पार्ट पौने नौ इंच ही होगा। इस तरीके से पौने नौ इंच पर एक लाइन ड्रॉ कर लेते हैं और सवा दो इंच सवा दो इंच पर इस तरीके से मार्जिन ले लेते हैं, क्योंकि हमें बैक टक भी बनाना होता है इसलिए।
इस तरीके से सवा दो इंच पर मार्किंग कर लेते हैं और एक लाइन ड्रॉ कर लेते हैं। अब हम इसकी चारों ओर कटिंग कर लेते हैं। इस तरीके से दोनों पार्ट्स अलग कर लेते हैं। फ्रंट आर्म होल भी इस तरीके से कट कर लेते हैं। शोल्डर से हम नीचे की ओर 10 इंच का मार्किंग कर लेते हैं बैक गले के लिए। इस तरीके से ढाई इंच का गोलाई ले लेते हैं, आप तीन इंच का भी ले सकते हैं, लेकिन मैं यहाँ पर ढाई इंच का ले रही हूँ। इस तरीके से एक इंच का गोलाई का शेप हम दे देते हैं और अब हम इसे कट कर लेते हैं इस तरीके से। अब चोली और स्लीव्स का कटिंग मैं आपको सीधे ब्लाउज़ का जो अस्तर होता है उसमें बता रही हूँ। इस तरीके से आप एक फोल्ड कर लीजिए, एक फोल्ड कर लीजिए और जो बैक बैक पार्ट है और चोली कट है और जो स्टैंड पट्टी है उस तरी, उसे हम इस तरीके से सेट कर लीजिए और इसको कट कर लीजिए। देखिए तीनों पार्ट्स इस तरीके से कट हो चुके हैं। अब हम चोली का कटिंग करेंगे। सबसे पहले हम उस कटोरी को इस तरीके से सेट कर लेते हैं और इसके चारों ओर इस तरीके से मार्किंग कर लेते हैं। और कटोरी का सेंटर पॉइंट हम लेते हैं तो छः इंच कटोरी का सेंटर पॉइंट होगा तीन इंच पर इस तरीके से, और उसके ऊपर हम डेढ़ इंच पर मार्किंग कर लेते हैं।
और यहाँ पर पौने तीन इंच पर एक सीधी लाइन ड्रॉ कर लेते हैं, सीधी लाइन ड्रॉ कर लेते हैं। और कटोरी के फ्रंट साइड हम डेढ़ इंच का मार्जिन ले लेते हैं और कटोरी के इस साइड भी हम डेढ़ इंच का मार्किंग कर लेते हैं। और फ्रंट गले में हम टू पॉइंट का इस तरीके से एक्स्ट्रा मार्जिन ले लेते हैं और यहाँ पर भी हम हाफ इंच का मार्जिन लेकर के इस तरीके से ड्रॉ कर लेते हैं। अब हम इसके चारों ओर की कटिंग कर लेते हैं। इस तरीके से, इस तरीके से सेंटर पॉइंट हम निकालते हैं डबल फोल्ड करके। इस तरीके से सेंटर पॉइंट निकालते हैं और सेंटर पॉइंट, सेंटर जो एरिया है वहाँ से हम डेढ़ इंच का मार्किंग कर लेते हैं और इस तरीके से लाइन ड्रॉ कर लेते हैं और यहाँ पे कट लगा लेते हैं ताकि हमें सिलाई करते वक्त कोई प्रॉब्लम ना हो, इसलिए। अब हम, मैं आपको स्लीव्स की की कटिंग बता रही हूँ। सबसे पहले हम इस तरीके से ले लेते हैं। चेस्ट का फोर्थ पार्ट टेन इंच होता है। टेन इंच हम ना ले करके उसे नाइन इंच लेंगे, मतलब हम इसे इसका टोटल लेंथ अठारह इंच पर हमें लेना होगा। सबसे पहले हम ब्लाउज़ की जो लंबाई है उसे ले लेते हैं, वो होगा साढ़े पाँच इंच पर हम उसका टोटल लंबाई लेंगे, क्योंकि हाफ इंच ऊपर की ओर सिलाई की ओर जाएगा और हाफ इंच नीचे की ओर सिलाई के लिए जाएगा। इस तरीके से साढ़े पाँच इंच पर इस तरीके से हम मार्क कर लेते हैं और ये हम अठारह इंच पर मार्क कर लेते हैं इस तरीके से। और अब हम इसे कट कर लेते हैं। इस तरीके से नौ इंच का स्लीव्स बन जाएगा। और जो ओपन एरिया है वहाँ से हम ढाई इंच पर मार्क कर लेते हैं 1.5 इंच ऊपर की ओर हम ले लेते हैं और यहाँ से भी हम 1.5 इंच ले लेते हैं। इस तरीके से एक गोलाई का शेप दे देते हैं। और सवा इंच पर फ्रंट आर्म होल के लिए इस तरीके से मार्क कर लेते हैं और अब हम इसे कट कर लेते हैं। इसे दोनों पार्ट्स को अलग कर लेते हैं।